जनपद नैनी ताल के हल्दवानी में सडख चोड़ी करण को लेकर उच नयायाले से मामला निस्तारित होने के बाद मंगल पड़ाव से ओके होटल तक 101 दुकान और भावन स्वामियों को दो दिन के भीतर अतिक्रमण तोड़ने के निर्देश दिये गए है लोक निर्माण विभाग और नगर निकम द्वारा जारी किये गए नोटिस में 23 अगस्त तक अपने भावनों को स्वेम तोड़ने को कहा गया है जिसके चलते सभी वैपारियों और भावन मालिकों में हड़कंप मच गया है इसी को लेकर सीटी मजिस्ट्रेट एपे वाजपई ने बताया कि सड़क चवरिकरण मामले में निस्तारित होने के बाद अब प्रशासन ने दो दिन के भीतर सभी 101 दुकानों को नोटिस दे दिये हैं इसका आगे उन्होंने कहा कि अगर 23 तारिक तक सभी दुकानों और भावनों को खाली करके नहीं तोड़ा गया तो प्रशासन द्वारा बल पुर्वक भावनों को तोड़ा जाएगा वहीं दुकान तोड़ने का नोटिस मिलने के बाद वेपारियों में हड़कंप मच गया वेपारियों का कहना है कि नयायाले ने दुकाने तोड़ने का कार भी आदेश जारी नहीं किया है और उनके पास उच नयायाले में जाने का अभी विकल्प बचा है उन्होंने काया कि वेपारी बजार बंद कर प्रशासन के खिलाफ बड़ा अंदोलन करेंगे हल्दवानी से दीपक अधिकारी की रिपोर्ट से दोनों तरफ 12 मीटर इसको गाइड किया जाना है उसके क्रम में लोगने वाण वाण बड़ा तेईस्त अगस्त तक का समय सभी बूस जितने भी वहाँ पर लोग रह रह रहे हैं उनको समय दिया गया कि वह सवयम अपना इंपोच्मेंट हटा ले उसके बाद इसको बलपूर करने का बाद प्रक्रण का निस्तारण कर दिया गया है तोटल 101 नोटिस इस्यू किया गया थे तेईस तारिक का समय उनको दिया गया कि वह स्वयम अपना इंपोच्मेंट हटा ले उसके बाद सम्मंदित जो हमारा लोग निराण भाग है उसके दोरा बलपूरों किसे हटा इना